आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल gk classes उन्नीस सौ बहत्तर और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं assistant professor court case latest update. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये आप देखिए, याचिका के अंतिम फैसले के अधीन रहेंगी सहायक आचार्य की नियुक्तियां। दोस्तों, आपको ये जो न्यूज मैं दिखा रहा हूँ ये news R U H S यानी Rajasthan University of Health Sciences Jaipur से जुड़ी हुई है। इस यूनिवर्सिटी के द्वारा चौबीस अगस्त दो हज़ार तेईस को विस्तृत विज्ञापन जारी किया गया था, जिसमें छह सितंबर से लेकर के छब्बीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक योग्य अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन फॉर्म आमंत्रित किए गए थे। आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, इस यूनिवर्सिटी के द्वारा करीब तेईस अलग अलग विषयों के लिए चौहत्तर पदों के लिए ये Assistant professor भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया था, जिसके अंदर अभ्यर्थियों का जो सिलेक्शन है वो एग्जाम और इंटरव्यू के थ्रू जो है किया जाना था। तो यूनिवर्सिटी के द्वारा जो स्क्रीनिंग टेस्ट का आयोजन किया गया था वो तीन नवंबर दो हज़ार तेईस से सात नवंबर दो हज़ार तेईस के दौरान किया गया था। ठीक है, तो ये जो आर यू एच एस से जुड़ी हुई Assistant professor भर्ती की न्यूज़ है वो आप विस्तार के साथ में देखिए। हाईकोर्ट की खंडपीठ ने आर यू एच एस की सहायक आचार्य भर्ती दो हज़ार तेईस के तहत होने वाली नियुक्तियों को याचिका के अंतिम फैसले के अधीन रखने के लिए कहा है। खंडपीठ ने यह निर्देश डॉक्टर अंकेश गोयल की याचिका पर दिया। याचिका में कहा कि आर यू एच एस ने भर्ती एवं पदोन्नति नियम दो हज़ार बीस को राजस्थान की यूनिवर्सिटी में नियुक्ति व चयन के लिए बनाए गए अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर के विपरीत बनाया है। ऐसे में मौजूदा भर्ती व नियुक्ति भी अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर के विपरीत है। प्रार्थी के पास सहायक आचार्य के पद की योग्यता है, लेकिन उसने भर्ती प्रक्रिया को चुनौती दी है। जवाब में आर यू एच एस का कहना था कि प्रार्थी नए नियमानुसार भी भर्ती के योग्य है, लेकिन उसने आवेदन नहीं किया है, बल्कि उसके द्वारा भर्ती में की जा रही चयन प्रक्रिया को ही चुनौती दी है। खंडपीठ ने नियुक्तियों को याचिका में होने वाले अंतिम फैसले के अधीन रखने के लिए कहा है। तो ये याचिकाकर्ता हैं डॉक्टर अंकेश गोयल। यद्यपि इन्होंने इस भर्ती प्रक्रिया के अंदर जो है अप्लाई नहीं किया है, ये भर्ती प्रक्रिया के भाग नहीं है, ठीक है, ये आर यू एच एस का कहना है कि इन्होंने अप्लाई नहीं किया है, यद्यपि ये नए नियमों के अनुसार आवेदन करने के लिए योग्य हैं, क्वालिफाइड हैं, लेकिन उन्होंने आवेदन नहीं किया है। उसके बावजूद भी इन्होंने जो है आर यू एच एस के द्वारा जो Assistant professor भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है इसको चुनौती दी है। और इस आधार पर चुनौती दी है कि आर यू एच एस ने भर्ती और पदोन्नति के जो नियम दो हज़ार बीस में बनाए हैं और जिनके आधार पर नियुक्ति और चयन जो है Assistant professor का किया जा रहा है, ये नियम जो है उन्नीस सौ चौहत्तर के यूनिवर्सिटी के द्वारा बनाए गए नियमों के विपरीत है। ठीक है, तो इस आधार पर इनको चुनौती दी गई है। तो हाई कोर्ट ने ये आदेश दिया है कि यद्यपि यूनिवर्सिटी जो है वो भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए स्वतंत्र है, लेकिन अभ्यर्थियों की जो नियुक्ति है वो हाई कोर्ट के निर्णय के अधीन रहेगी। ठीक है, तो ये थी आपके लिए Assistant professor court case से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट। इसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।